आप सभी को में यी तरफ से प्यार रहा नमस्कार, मैं या नाम तरुन गुरुपर है और मैंने रामज़स कॉलेज दली इंग्लिश में लिटरिचर किया है और मैं पिछले 5 साल से SSC और बैंक के एक्जामेनेशन के लिए कॉम्टिटिव इंग्लिश ठीच कर रहा हूँ यह तो होगया, छोटा सा इंट्रोड़क्शन आते हैं मुद्दे की बात के उपर मुद्दे की बात यह है कि आज की क्लास में बलोग बात करने वाले हैं 10 Most Important Connectors के बारे में अब यह जो Connectors हैं आप किसी भी एक्जामेनेशन की त्यारी कर लिजे आपको जनरली यह दिखाई दे ही देते हैं तो बच्चे अकसर इनके Meaning को लेके बड़े Confuse रहते हैं तो मैं इनके Meaning, English Meaning, Hindi Meaning और प्रॉपर दो-दो Sentences दिखाने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको अच्छे से Detail में इसीच समझ में आजए सबसे पहले हम ऐसे Connectors के बारे में बात करेंगे जो कि Contrasting in Nature होते हैं Contrasting in Nature का मतलब दो Opposite Ideas को जो Connect करते हैं सबसे पहला जो Connector आपके सामने है वो है Neverdeless Neverdeless क्या होता है? इसका Hindi में मतलब होता है के बावजूद या फिर फिर B और English में मतलब होता है In Spite of That या फिर आप कहले जिए Despite क्या कह सकते हैं? Despite के बाद हम लोग ओफ का यूज नहीं करते हैं आपने सुना होगा Despite और In Spite of A की चीज होती है Sentence के तरूँस का Meaning समझने ही कोशिश करते हैं Many marriages fail Nevertheless people continue to get married कहने का मतलब बहुत सारी शादियां fail होती है बावजूद उसके लोग फिर भी शादी करते हैं बावजूद उसके के बावजूद यहाँ पर सेंसार है Nevertheless का बहुत important connector है It is a difficult race Nevertheless about thousand runners participate every year Difficult race है बावजूद उसके फिर भी इतने सारे जो runners हैं Participate करते हैं तो उमीद करता हूँ कि Nevertheless का meaning आपको समझ में आ गया होगा उसके बाद बात करते हैं Nonetheless कि यह भी दो opposing ideas को connect करता है यह भी वही same meaning देता है जो meaning Nevertheless देता है इसे कहते हैं Nonetheless Nonetheless का मतलब भी फिर भी हाला की कि बावजूद in spite of that same meaning है Example के तोर पर मतलब बहुत कम उन्होंने चंदा दिया बावजूद उसके हमने बड़े प्यार से उसे लिया लेकिन जनरली आप लोग देखते हैं आप कही मार्केट में जाते हैं बैगर्स आपके पास आते हैं एक दो रुपे देने के कोशिश करेंगा आशकल बिखारी भी मूँ मोड लेते हैं उनको भी 10 कनोट चाहिए कोई ऐसा दयावान उनको मिल जाए रास्ते में जो अपनी जाहिदाद पूरी उनके नाम कर दे वो तब राजी होते हैं लेकिन यहां पर बोला जा रहा है कि बहुत कम चंदा दिया बावजुद उसको बहुत वेलकम तरीके से रिसीव किया गया वाम तरीके से रिसीव किया गया मतलब अभी बहुत दूर तक जाना है मनसुल अभी बहुत दूर है बावजुद उसके कुछ प्रोग्रस हमने कर ली है तो दोनों का meaning same है, ध्यान रखिएगा ऐसे ही एक word और होता है, all the same इसका मतलब भी यही होता है all the same, none the less, never the less यह तीरों same है, इसका मतलब भी यही के बावजूद, क्या होता है, इसके बावजूद भी in spite of that, example के तोर पे she knew they had meant it kindly but it had hurt all the same कहने का मतलब वो लड़की जानती थी कि उन्होंने जो बात कही है, वो विनम्रता पुर्वक कही है, लेकिन वो बहुत जादा hurt हुई, उसके बावजूद भी उनकी बात, मैं दुबार repeat करता हूँ, वो लड़की जानती थी कि उन्होंने जो बात कई है वो भूत विनबरता पुर्वक कई है लेकिन बावजुद उसके but it had hurt all the same, बावजुद उसके वो hurt हुई है मतलब विनबरता पुर्वक कहने के बावजुद भी वो बात हमको hurt हुई है तो वही बावजूद वाला सेंस आ रहे है ना ये टर्म बच्चों ने सुना नहीं होता बड़ा युनीक टर्म है लेकिट इमोस्ट इंबॉर्णट है इट रेंड एवरी डे ओफ आवर हॉलिडे बट वी हाद गुड टाइम ओल दू सेम मतलब जब जब हम जिस जिस दिन हम हमारी छुट्टी थी मतलब जब वेकेशन पर गए तो प्रते एक दिन जितनी भी छुटियों के लिए हम गए थे प्रते एक दिन वर्शा हुई है बावजुद उसके हमने बहुत बढ़िया time वा enjoy किया हमने बहुत बढ़िया समय वेतीत किया तो मैं यह उम्मीद करता हूँ कि तीनों का meaning आपको समझ में आगा है nevertheless, nonetheless, all the same अब हम ऐसे connectors के बारे में बात करने वाले हैं जो similarity को show करते हैं सबसे important जो हमारे connector है describing a situation which is closely connected with one you have just mentioned or is similar to it कहने का मतलब जब भी हम कोई situation को पहले mention कर देते हैं उसके बाद फिर अब अगर हम correspondingly का use करते हैं तो correspondingly यह मैं इसमें fumble क्यों कहा रहा हूँ fumble नहीं होना चाहिए correspondingly का use हम तब करते हैं जब पहले वाली बात से ही related कोई बात हमें कहनी हो you use correspondingly when describing a situation which is closely connected with one you have just mentioned correspondingly का use हम तब करते हैं जब हमें कोई ऐसी situation कहनी होती है जो की closely connected होती है जो बात already हमने कह दी होती है आज और example देख लेते हैं it has fewer problems it has fewer problems and correspondingly requires less maintenance कोई चीज होगी इसको करके refer कर रहे हैं कि उसके अंदर बहुत ना के बराबर problems है और ना के बराबर problems है इसी वजह से उसकी maintenance भी कम है या problem ही कम है कोई गाड़ी आप ख़ईते हैं मालो उस गाड़ी अच्छी गाड़ी है उसमें आपको बहुत कम problems आती है तो अगर problem कम आती है तो उसकी maintenance भी फिर less होगी उसमें खर्चा भी कमाएगा तो कोई चीज किसी दूसरी चीज से connected है तो correspond कर रही है relate कर रही है वहां हम लोग use करते हैं similar बात को बता रही है Life in the city is more expensive शहर में रहना ज़्यादा खर्चे वाला काम है but salaries are correspondingly higher लेकिन लोग की फिर salary भी शहर में क्या होती है जादा होती है तो कोई statement आपने mention की है corresponding लेकर use हम तब करते हैं जब अगली वाली statement उससे connected है जो आपने बात पहले कह दिये कि शहर में रहना खर्चा वाला काम है लेकिन उसके इसाब से देखें तो फिर salary भी जादा मिलती है तो एक बात दूसरी बात से connected है कहीं न कहीं परिणाम उसका आ रहा है परिणाम सरूप तभी इसका मतलब है बहुत प्यारा शब्द है उमीद करता हूं समझ में आ गया होगा अगला आपके सामने likewise ये भी same meaning देता है इसी तरह क्योंकि likewise उस correspondingly similarity वाले connectors होते है in the same ways का मतलब होता है क्या होता है in the same way जैसे just water these plants twice a week and likewise the ones in the bedroom कहने का मतलब इन पौधों को हफते में दो बार पानी दीजिए और इसी तरह से समझ में आ रहा meaning the color of the lake has changed जो lake का color है वो change हो गया and the color of surrounding area likewise तो इसी तरीके से जैसे lake का color change हुआ है तो इसी तरीके से आसपास का जो area का color है वो भी change हो गया है तो इसी तरीके से likewise ये भी similar बातों को connect करने के लिए use होता है अगला word अगले जो connectors है वो sequencing वाली term से बनते है sequencing में बड़े प्यारे बड़े connectors आते हैं बच्चों ने सुने तक नहीं होते हैं कुछ बच्चों ने सुने भी होते हैं शुरुआत करते हैं to begin with to begin with का सबसे पहला जो हिंदी meaning होता है वो है पहले पहल क्या है पहले पहल used for introducing the first thing in a list of things you are going to say मतलब अगर आप बहुत साही चीज़े कहना चाहते हैं उसमें से सबसे पहली जो चीज़ आप introduce करना चाहते हैं तो उस चीज़ को introduce करने से पहले हम use कर सकते हैं to begin with कि सबसे पहले मैं आपको ये कहना चाहता हूँ बहुत सारी बाते कहने हैं लेकिन सबसे पहले ये कहना चाहता हूँ to begin with I would like to say this thing that thing I hope my point got clear there were six of us to begin with then two people left मतलब जब हमने शुरुवात की थी तो छे थे लेकिन फिर दो लोगों ने छोड़ दिया तो शुरुवात की थी पहले पहल दो थे पहले पहल छे थे लेकिन फिर दो लोगों ने छोड़ दिया there were six of us to begin with शुरुवात में छे थे लेकिन फिर दो लोगों ने छोड़ दिया why were you annoyed तुम इरिटेट क्यों हुए तुम्हे इतने खीज क्यों ही चिल चड़ा हट तुम्हें क्यों हुए well to begin with I missed my train तो फिर वो आंसर दे रहा है कि चलो सबसे पहली बात तो यह कि मैंने train miss कर दी है उसके बाद भी बहुत सारी बात होंगी लेकिन mention नहीं की है वो बताना जा रहा है कि सबसे पहली बात तो कि मैंने train अपने miss कर दी है तो उसके बाद और भी बात बताई होगी conversation आगे चली होगी लेकिन यहाँ पर आगे हमने conversation को continue नहीं किया यही sentence कदम गर दिया ताकि आपको बस meaning ही समझ में आ जाए to begin with का मतलब firstly अगर normal भाषा में कहों तो कहते हैं first of all firstly वो शब्द उस करते हैं अगला है for one thing यह बड़ा unique है बड़ा प्यारा connector है यह भी इसका मतलब भी यह यह पहली बात तो यह जो तु tik-tok टिक-tok चलती है माना यह सारी तेरी high heels की गलती ऐसा करना नहीं करना है for one thing का मतलब है पहली बात यह है कि पहली बात यह है कि जैसे example के तोर पे as one example or reason out of several important ones मतलब किसी ने आप से कोई सवाल पूछा कि यह चीज क्यों होई और आप बहुत सारे कारण बताना चाहते हैं और सबसे important जो कारण आप बताना चाहते हैं उस कारण से पहले आप use करते हैं for one thing जैसे यह पहले-पहल से related यह उसी तरीके का ही है क्योंकि यह sequence बताने वाले हैं न सारे example के तोर पे a lot of people do not take the time to read contracts for one thing they are often in a very tiny print कहने का मतलब बहुत साहे लोग जो होते हैं contracts होते हैं, agreements होते हैं उनको पढ़ते ही नहीं है क्यों नहीं पढ़ते हैं बहुत साहे reason है लेकिन सबसे important सबसे पहला reason यह है कि वो बहुत छोटे-छोटे अक्षरों में print हुआ होता है और भी बहुत सारे है several important points है लेकिन वो सबसे important point को बता रहा है सबसे important reason को बता रहा है तो important reason को बताने के लिए for one thing का हम लोग use करते है कि पहली बात और सबसे important ठीक है why don't you get a car तुम गाड़ी क्यों नहीं खईते well for one thing I cannot drive तो बहुत साहे reason है गाड़ी ना खईतने के हो सकता है पैसा ना हो हो सकता है कि पापा ना दिला रहे हो लेकिन उसमें सबसे important reason दिया well for the one thing I cannot drive सबसे important चीज़ तो यह कि मैं drive करी नहीं सकता हूँ सबसे पहली बात तो यह मैं drive नहीं कर सकता हूँ और भी बाते होंगी वो बताई नहीं है लेकिन आप समझ पारे है मेरी बात है अगला word आपके सामने इस इस related बढ़ा प्यार है one reason is and another reason is यह simply meaning है जैसे you ought to stop smoking आपको smoke करना धूम्रपान करना बंद कर देना चाहिए ought to का मतलब बंद कर देना चाहिए you know for one thing you are damaging your health and for another you cannot afford it मतलब सबसे important reason तो यह है कि आपको क्यों बंद करना चाहिए कि आप अपनी health को नुकसान पहुचा रहे है कोई बाद ने कोई बाद ने call को बाद में अटेंड कर लेंगे आज ही यह बस अब आप ringtone देखके थोड़ा सा अचंबित मत हुएगा ये मेरे भाई के पास phone था कुछ दिन और उसने set करके दी थी तो मुझे अच्छा लगा था ये ringtone तो वैसी ही लगा लिया घर में पड़ा हुए कुछ मम्मी पापा का number इस ringtone से save कर रखा है तो पता लग जाता है कुछ करीबी का call आ रहा है तो बाकी सबकी जो tone है वो oneplus का phone है तो वही tone है ringtone है लेकिन ममी पापा का इसी ringtone से save कर रखा खैर ममी अभी बुला रही है खाना खाया नहीं है मैंने record कर रहा हूँ मैं चला जाओंगा तो ये तो होगी कुछ trivial तुछ बाते इसको हम side में रख देते हैं ये तो randomly बीच में आ गया है ना question पर focus करते हैं हम क्या बात कर रहे हैं तो for one thing सबसे पहला reason तो ये है कि आपको क्यों smoking छोड़नी चाहिए कि आप damage कर रहे है अपनी health के साथ और दूसरा reason ये है कि आप afford नहीं कर सकते हैं आपके पास cigarette पीने के पैसे है नहीं और पीए जा रहे हैं अगला है आपके सामने furthermore क्या है furthermore का मतलब इसके अतिरिक्त मतलब कोई चीज है वो तो है सासा दूसरी चीज भी है in addition besides more importantly ये furthermore more से ही आप meaning समझ पा रहे हैं जैसे house जो है वो beautiful है furthermore it is in a great location एक तो beautiful है और तो और वो बढ़ियां location में भी है तो मतलब कोई बात add करनी है और important बात add करके बतानी है addition देना है तो furthermore का use करते हैं वो हमेशा time पर आती है furthermore उसका जो work है वो उसमें हमेशा बढ़ियां perform करती है excellent है अपने काम को लेके तो information को add कर रहे है furthermore ध्यान रखेगा अगला है moreover बड़ा प्यारा है यह भी same meaning देता है इसके अलावा है ना इसके अतिरिक्त used to add information also and more importantly a meaning होता है whole report is badly written बड़ी गंदी तरीके से report लिखी गई है और तो और इसमें गल्तियां भी बहुत है inaccurate है और तो और इसके अलावा इसके अतिरिक्त it was a good है ठीके सिर्फ अगला है importance बताने वाले connector और last हमारे connector है और जो word आपके सामने primarily क्या है primarily इसको हम Hindi में बोलते हैं मुख्य रूप से या फिर मुख्यत है और मुख्यत है और English में कहते है mainly we are primarily concerned with keeping expenditure down मतलब मुख्यत है हम अपना जो खर्चा है उसे कम करना चाते है सबसे important चीज़ हम अपना खर्चा कम करना चाते है बहुत साही चीज़ हम tackle करना चाते है लेकिन सबसे important खर्चा कम करना चाते है primarily we want to do this thing primarily मतलब the most important point we would like to do I hope my point got clear the magazine is targeted primarily at young middle class women वैसे तो magazine सबके लिए लेकिन मुख्यत है वो target की जा रही है young middle class women है उनके लिए तो मैंने आपको 10 most important जो connectors हैं वो सिखाने की कोशिश की है उमीद करता हूं कि session आप लोग को अच्छा मिल जाएगी और उमीद करता हूं session अच्छा लगा है session अच्छा लगा है session को like कर दीजिए इतनी देल तक रुखते हैं और channel पर नहीं है तो channel को subscribe कर लीजिए और मिलते हैं फिर next video में तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत प्यार टेक केर